ओके दोस्तों, ये पांच मैं टॉपिक्स आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। यूपीएससी प्रीलिम्स में ये आएंगे बहुत ज़्यादा काम। सबसे पहले जैसे आपको जानते हैं Gandhi ji, Gandhi ji के बारे में टोटल रिसर्च करके रखना। जैसे जब ये Student of law थे, Vegetarianism कहाँ से सीखा है ना, Thomas Allinson कौन थे, सवाल यूपीएससी पूछ चुका है। Then South Africa में जो Activism था 1893 से लेके 1914 के बीच में, जो Pietermaritzburg का इंसिडेंट है, जो नेटाल में इंडियन कांग्रेस बनाई, एम्बुलेंस कोर बनाया गया, Satyagraha का आइडिया कहाँ से आया। जैसे ना यूपीएससी ने सवाल पूछा Satyagraha के आइडिया पे कि जैसे Leo Tolstoy ने एक बार लेटर लिखा था Tirukkuṛaḷ को, तो वो वाले आइडिया से बॉरोड है। Then उसके बाद जो correspondence है जो और Indian Opinion जो अखबार लिखा गया उसके बारे में, हरमन जो कैलेनबाख ने एक कम्युनिटी बनाई Tolstoy Farm के नाम से, उसके बारे में पूछा जा चुका है। जो Hind Swaraj किताब है, हमने इसको जो यूट्यूब पे कवर भी किया हुआ है, आप उसको भी जान सकते हैं, सवाल पूछे गए हैं। Then भारतीय इंडिपेंडेंस मूवमेंट में जब जो गोखले के जब टच में आते हैं गांधी, तो कैसे C.F. Andrews के कहने पर ये टच में आते हैं। एंड then उसके बाद World War I में Ahimsa, Champaran Satyagraha, Kheda Satyagraha, Vallabhbhai Patel उनको लेकर आते हैं वहाँ पर। Khilafat movement, Rowlatt Act में क्या योगदान था, and then Non-co-operation movement, Salt Satyagraha, Gandhi Irwin Pact में क्या वहाँ पे आउटकम है, है ना। ये जो आर टी सीज़ हैं, सारी Communal Award है जो Poona Pact होता है जिसके बाद Quit India movement etcetera, है ना। तो ये सब चीज़ें मैं चाहूँगा कि आप एक बार देख कर रखें, क्योंकि Gandhi ji बहुत सुपर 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 फेवरेट हैं। एंड इसलिए मैंने थोड़ा लिस्ट भी आपको बताई कि आपको इससे ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, अपनी किताबें, विकीपीडिया एटसेट्रा से थोड़ा जानें इनके बारे में। Then then दोस्तों आती है आपकी बात होती है रिवर्स ऑफ इंडिया। ये सेकंड इंपॉर्टेंट टॉपिक है भारत में। आपको पता है 7 Major रिवर सिस्टम है, है ना। उन सब रिवर सिस्टम के बारे में जानो, कौन सी ट्रिब्यूटरी लेफ्ट विंग है, कौन सी राइट में है, और कावेरी जैसे न्यूज़ में रहती है तो उसके जैसे इंडस, ब्रह्मपुत्र, नर्मदा, तापी, गोदावरी, कृष्णा, महानदी, है ना, 7 बड़ी, एंड then Kaveri. उसके बाद तमिलनाडु में और उड़ीसा में जो कुछ रिवर्स जो गिरती हैं कोस्टल रिवर्स हैं, then कुछ रिवर्स हैं जो बीच में ही समा जाती हैं, जो देश में सिर्फ इनलैंड रिवर्स हैं। ऐसे रिवर्स के बारे में जानो, विकीपीडिया में डिटेल में दिया हुआ है। और ये ना चीज़ें मैं आपको ये नहीं कह रहा कि आज पढ़ने बैठो रात तक खत्म कर दो, नो, ये धीरे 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 आगे बढ़ते रहो, इनको कवर करते रहो, कवर करोगे तो ही फायदे में रहोगे। Then तीसरी जो चीज़ है वो है भारतीय सॉइल्स। जो भारत में सॉइल्स की भी आप जैसे देख सकते हैं 7 Major टाइप्स हैं, है ना। जैसे आपके एलुवियल सॉइल बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलती है भारत में, ब्लैक सॉइल, रेड सॉइल, है ना। जिन जो डेजर्ट में आपको लेटेराइट सॉइल नज़र आएगी। Then forest या माउंटेनस सॉइल भी है हमारे पास, मार्शी सॉइल, कौन से पौधे उगते हैं इसमें और ये इसमें क्या कंडीशन चाहिए होती हैं, क्यों ये सॉइल्स यहाँ पाई जाती हैं, है ना, और इस इसमें पर्टिकुलरली कौन सा मिनरल ज़्यादा है कौन सा कम, ये सब चीज़ें जितना जानते रहेंगे उतना ज़्यादा प्री क्रैक करने के आप नज़दीक पहुंच जाते हैं। Then जो चौथी इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो 1940 के बाद भारत में बहुत सारे मिशंस आए, जैसे ये लिस्ट है अगर देखें, अगस्त ऑफर है, इंडिविजुअल Satyagraha था, कौन पहला सत्याग्रही था इंडिविजुअल, कौन दूसरा सत्याग्रही था, है ना, Gandhi ji ने किनको चूज़ किया, क्रिप्स मिशन के पार्टिसिपेंट कौन थे, भारत से कौन आया, वहाँ से बाहर से कौन आया, Quit India movement जो सीआरजी का फॉर्मूला था, देन देसाई लियाकत पैक्ट में क्या डिस्कशन हुआ, क्या उसका आउटकम रहा, जो शिमला कॉन्फ्रेंस है, वेवल का प्लान है, रॉयल इंडियन म्यूटिनी जिसमें मूवी बनने की बात भी हो रही है, और जो नेवी ने म्यूटिनी की थी, कैबिनेट मिशन, तिभागा मूवमेंट दो साल चली, तीन साल चली, एटली ने क्या अनाउंस किया, पीएम एटली थे जब वहाँ पे यूके में, और देन डिकी बर्ड माउंट बैटन ने जो फार्मूला बनाया उसको हम बाल्कनाइजेशन वाला फार्मूला क्यों कहते हैं, जून थर्ड प्लान क्या है प्लान, Indian independence एक्ट में क्या लिखा हुआ है, ये ना कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। आप देखो सब चीज़ें पढ़ तो रहे हो, लेकिन ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, बहुत डिसप्रोपोर्शनेटली ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पढ़ना पड़ेगा। देन उसके बाद जो चौथी जो अन के बाद जो पांचवी हमारे पास चीज़ आती है, पांचवी चीज़ है बैंकिंग और इन्फ्लेशन से जुड़े हुए आपको बहुत से कॉन्सेप्ट्स जानने चाहिए, ठीक है। जैसे मॉनेटरी पॉलिसी पर्टिकुलरली क्या रहती है, इन्फ्लेशन टारगेटिंग के बारे में वेरियस कंट्रीज़ कैसे यूज़ करती हैं, इसके बारे में पक्का जानो, है ना। एंड देन इंटरेस्ट रेट के मैकेनिज्म्स हैं, मॉनेटरी पॉलिसी और एक्सचेंज रेट का क्या मैकेनिज्म है, और जैसे मैक्रो प्रूडेंशियल नॉर्म्स रहते हैं बहुत सारे, और इंस्टीट्यूशंस कौन से इन्वॉल्व हैं, मैकेनिज्म्स कौन से इन्वॉल्व हैं, and so on so forth, है ना, कि क्या इम्पैक्ट रहेगा करेंसी का ऑन दिस एंड दैट, है ना। तो ये सब चीज़ें बैंकिंग, इन्फ्लेशन, मॉडर्न जो इंडिया में जो मिशंस हैं उन्नीस सौ चालीस के बाद सॉइल्स की बात करें, रिवर्स की अगर हम बात करें, एंड Gandhi ji, ये पांच चीज़ों को मैं आपको चाहूँगा कि प्लीज़ आप इन पे डिसप्रोपोर्शनेट एफर्ट करो और आउट ऑफ द वे जाके इन टॉपिक्स को प्रिपेयर करना। विकीपीडिया को यूज़ करो, बुक्स को यूज़ करो, स्लीपी के लेक्चर्स को यूज़ करो। और मैं सिंपली आपको बस ये चाहता हूँ बताना कि एक दिन में कवर होने वाला नहीं है, धीरे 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 प्लान बनाओ एंड ये धीरे धीरे ये प्लान बनाकर हर रोज़ हर रोज़ हर रोज़ कुछ कुछ पढ़ते रहो एंड ग्रेजुअली रिटेन करते रहो। That is how that is how you crack prelims, थोड़ा कॉन्फिडेंस से, ठीक है। तो ये पांच टॉपिक्स पर थोड़ा फोकस करना। ऑलराइट दोस्तों, और अगर कोई चीज़ रिक्वायर्ड हो तो please do let us know.